Hey guys Pro Kabaddi season 10 के एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। ये वाला वीडियो कैप्टन्स के ऊपर होने वाला है। दो दिन पहले ही Pro Kabaddi Season 10 का ऑक्शन खत्म हुआ एंड अब यहाँ पे हम बता सकते हैं कि हर एक टीम से आखिर कौन वो खिलाड़ी होगा जिन्हें कप्तान घोषित किया जाएगा। इस वीडियो में आपको सभी बारह टीमों के प्रोबेबल कैप्टन्स के बारे में बताने वाला हूँ, जिनमें से कुछ ऐसी टीम्स है जिनके कप्तान हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है। तो टाइम वेस्ट नहीं करते, शुरू करते हैं। स्टार्ट करते हैं बंगाल वॉरियर्स के साथ। तो बंगाल वॉरियर्स के जो कप्तान Pro Kabaddi Season 10 में मनिंदर सिंह रहने वाले हैं। इसमें कोई शक की बात नहीं है because Bengal warriors के पास कोई एक्सपीरियंस प्लेयर भी नहीं है एंड मनिंदर सिंह को वापस ऑक्शन में ले लिया। सीजन सेवन से लेकर सीजन नौ तक बंगाल वॉरियर्स के कप्तान मनिंदर सिंह ही थे, तो मनिंदर सिंह कंटिन्यू करेंगे as a captain of Bengal Warriors. अगली टीम की तरफ बढ़े तो अगली टीम बेंगलुरु बुल्स की टीम है। बेंगलुरु बुल्स के कप्तान यहाँ पे विकास कंडोला हो गए Pro Kabaddi Season 10 में। Pro Kabaddi Season 8 में हमें कप्तानी करते हुए दिखे थे हरियाणा स्टीलर्स के and last season Bengaluru Bulls के जो कप्तान थे महेंद्र सिंह, वो यहाँ पे यू मुंबा में चले गए। तो बेंगलुरु बुल्स के पास एक अच्छा ऑप्शन है जो यहाँ पे विकास कंडोला है एंड मुझे लगता है कि इनको इस बार बेंगलुरु बुल्स का नया कप्तान बनाया जाएगा। बढ़ते अगली टीम की तरफ तो अगली टीम दबंग दिल्ली की टीम है। दबंग दिल्ली की टीम कप्तान नहीं बदलेगी, नवीन कुमार के साथ ही दबंग दिल्ली जाने वाली है। नवीन कुमार को पिछले सीजन दबंग दिल्ली की टीम ने कप्तान अपॉइंट किया। वैसे तो दबंग दिल्ली की टीम ने ओवरऑल अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया था एंड कुछ चेंजेस नहीं करेगी, नवीन कुमार के साथ ही दबंग दिल्ली की टीम जाने वाली है। चौथी टीम की बात की जाए तो चौथी टीम गुजरात जायंट्स की टीम है। इस सीजन हमें गुजरात जायंट्स का नया कप्तान देखने को मिलेगा, वो है सुल्तान फजल अतराचली। फजल अतराचली को गुजरात जायंट्स की टीम ने खरीद लिया। ना ही सिर्फ लेफ्ट कॉर्नर का एक बढ़िया सा डिफेंडर मिला, एक बढ़िया सा कप्तान भी गुजरात जायंट्स को मिल चुका है। Pro Kabaddi Season 5 में गुजरात जायंट्स से फजल अतराचली खेले थे। सीजन 6 में यू मुंबा की टीम ने खरीद लिया था एंड सीजन 6, सीजन 7 एंड सीजन 8 में यू मुंबा के कप्तान भी रह चुके हैं फजल अतराचली। सीजन 9 में पुनेरी पलटन की टीम ने इनको खरीदा एंड सीजन 9 में फजल अतराचली को पुनेरी पलटन का भी कप्तान बना दिया। तो ओवरऑल देखा जाए सीजन 6 से कप्तानी करते हुए दिख रहे हैं एंड सीजन 10 में गुजरात जायंट्स के कप्तान फजल अतराचली बनेंगे। अगली टीम की तरफ बढ़े तो अगली टीम हरियाणा स्टीलर्स की टीम है। हरियाणा स्टीलर्स की टीम से भी हमें एक नया कप्तान देखने को मिलेगा। मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पे सी आर सिक्सटी सिक्स को कप्तान अपॉइंट किया जा सकता है, यानी कि चंद्र रंजीत। ऑक्शन में हरियाणा स्टीलर्स की टीम ने इनको 62 लाख में खरीदा। तो इतना ज़्यादा पैसे स्पेंड करना, मुझे लगता है कि as a captain Haryana Steelers की टीम इनको ढूंढ रही थी एंड मिल भी गए। एंड पिछले सीजन तो गुजरात जायंट्स के भी कप्तान थे, तो मुझे लगता है कि ये सबसे आगे चल रहे कप्तान के रेस में एंड हरियाणा की टीम इनको कप्तान बना सकती है। अगली टीम की तरफ बढ़े तो अगली team defending champions Jaipur Pink Panthers की टीम है। जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम कप्तान बनाएगी सुनील कुमार को। विनिंग कैप्टन रह चुके हैं एंड कुछ चेंजेस करने की जरूरत नहीं है। Pro kabaddi season six seven eight में गुजरात जायंट्स के कप्तान थे, सीजन नाइन में जयपुर पिंक पैंथर्स में आए एंड कप्तान बनाए गए एंड सीजन नाइन में तो ट्रॉफी भी जीता सुनील कुमार ने। तो ओवरऑल देखा जाए तो जयपुर की टीम सुनील कुमार को ही कंटिन्यू करेगी as a captain of Jaipur Pink Panthers. अब यहाँ पे वीडियो में आगे बढ़े इससे पहले बता देना चाहता हूँ, प्रो कबड्डी लीग अब धीरे धीरे हम सभी से करीब आ रहा है एंड अगर आपको pro kabaddi league and kabaddi के हर एक अपडेट सबसे पहले जानना है तो मैं यहाँ पे रिकमेंड करूंगा कि आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो। टेलीग्राम चैनल पे बहुत कुछ डेली शेयर कर रहा हूँ, तो जिनको भी इंटरेस्टेड है कबड्डी के अपडेट से तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, नहीं तो टेलीग्राम पे जाके आप at the rate sports universe seven search करके ज्वाइन कर सकते हो। सातवीं टीम की तरफ बढ़े तो सातवीं टीम पटना पायरेट्स की टीम है। पटना पायरेट्स का पिछला सीजन अच्छा नहीं गया था, लेकिन कप्तान की बात की जाए तो मुझे लगता है कि पटना पायरेट्स की टीम नीरज कुमार के साथ ही कंटिन्यू करने वाली है। पिछले सीजन पटना पायरेट्स की टीम ने इनको कप्तान घोषित किया था एंड मुझे नहीं लगता है कि कुछ चेंज करने की जरूरत है, इनको रिटेन भी किया तो शायद से इनके साथ ही वापस पटना पायरेट्स की टीम जाए as a captain of Patna Pirates. अगली टीम की तरफ बढ़े तो अगली टीम पुनेरी पलटन की टीम है। पुणे की टीम में हमें नया कप्तान देखने को मिलेगा, वो कौन होगा? तो मुझे लगता है कि असलम इनामदार को नया कप्तान बनाया जा सकता है। पिछले सीजन फजल अत्राचली पुनेरी पलटन के कप्तान थे, लेकिन साथ ही में वाइस कप्तान असलम इनामदार थे, तो फजल अत्राचली तो गुजरात जायंट्स में आ चुके हैं, तो मोस्ट प्रोबेबली असलम इनामदार को कप्तान बनाया जाएगा। वैसे तो स्क्वाड में यहाँ पे मोहम्मद रिजा सादलू जैसे ऑलराउंडर भी है, लेकिन मुझे लगता है कि असलम को बनाया जा सकता है। असलम या फिर सादलू, इन दोनों में से कोई एक कप्तान हो सकता है, लेकिन मुझसे पूछा जाए तो यहाँ पे मैं असलम को यहाँ पे चुनने वाला हूँ। अगली टीम की बात की जाए तो अगली टीम तेलुगु टाइटंस की टीम है। तेलुगु टाइटंस की टीम ने कौन से बड़े खिलाड़ी को खरीदा है आपको पता ही होगा, high flyer Pawan Sehrawat. And Pawan Sehrawat अभी रिसेंटली कुछ महीनों में एशियन कबड्डी चैंपियनशिप जीते, गोल्ड मेडल जीते, एशियन गेम में गोल्ड मेडल जीता एंड दोनों में ही टीम इंडिया के कप्तान थे। तो ओवरऑल देखा जाए तो अच्छा एक्सपीरियंस है एंड इस एक्सपीरियंस का इस्तेमाल तेलुगु टाइटंस की टीम अच्छे से करने वाली है। करे भी क्यों ना, क्योंकि इनको ऑक्शन में 2.605 करोड़ में तेलुगु टाइटंस की टीम ने खरीदा, तो इनको एज अ मेन रेडर भी यूज करेगी एंड एज अ कैप्टन भी तेलुगु टाइटंस की टीम फायदा उठाएगी एंड कप्तान पवन सहरावत रहेंगे तेलुगु टाइटंस के। अगली टीम की बात की जाए तो अगली टीम तमिल थलाइवास की टीम है। वैसे तमिल थलाइवास में थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा है। तमिल थलाइवास की टीम ने पिछले सीजन सबसे पहले पवन सहरावत को कप्तान घोषित किया, लेकिन पहले मैच गुजरात जायंट्स में ही अनफॉर्चुनेटली रूल आउट हो गए एंड देन यहाँ पे सागर राठी को अपॉइंट किया गया। सागर राठी मिड सीजन तक कप्तानी किए, लेकिन प्लेऑफ के आने से पाँच छः मैच पहले वो भी इंजरी के कारण नहीं खेल पाए एक भी मैच। एंड अजिंक्य पवार को कप्तान बनाया गया तमिल थलाइवास का। एंड जैसे अजिंक्य पवार कप्तान बने तमिल थलाइवास के, तमिल थलाइवास का परफॉर्मेंस में बूस्ट आ गया। ओवरऑल देखा जाए तो यहाँ पे अजिंक्य पवार ने तमिल थलाइवास को छह मैच में कप्तानी किया, जिसमें से चार मैच जीती, एक मैच ट्राई गया एंड सिर्फ एक मैच हारी जो यहाँ पे सेमीफाइनल का मैच था पुनेरी पलटन के अगेंस्ट। तो जो तमिल थलाइवास का पांच मैच का अनबीटन स्ट्रीक था वो बहुत ही इंटरेस्टिंग था। एंड मुझे लगता है कि तमिल थलाइवास की टीम अजिंक्य पवार को कप्तान बना सकती है, या फिर अगर डिफेंडर को कप्तान बनाने का सोच रही है तो सागर राठी भी अच्छे ऑप्शन है। अगली टीम की बात की जाए तो अगली टीम यूपी योद्धास की टीम है। यूपी योद्धास की टीम के कप्तान कौन हो गए? मुझे पता है कि आपने सही गैस कर लिया है, वो है प्रदीप नरवाल। रिकॉर्ड ब्रेकर प्रदीप नरवाल ही कप्तान हो गए यूपी योद्धास के। Pro Kabaddi Season फाइव से Pro Kabaddi Season सेवन तक पटना पायरेट्स के कप्तान रह चुके हैं। जब यूपी योद्धास में आए तो नितेश कुमार कप्तानी की, लेकिन पिछले सीजन मिड सीजन के दौरान यहाँ पे यूपी योद्धास की टीम ने प्रदीप नरवाल को कप्तान घोषित किया। एंड मुझे लगता है कि यूपी योद्धास की टीम इनके साथ ही कंटिन्यू करेगी एंड इस सीजन प्रदीप नरवाल यूपी योद्धास के कप्तान होंगे। आखिरी टीम की बात की जाए तो आखिरी टीम यहाँ पे यू मुंबा की टीम है। यू मुंबा की टीम कौन से प्लेयर को कप्तान बनाने वाली है? तो मुझे लगता है कि सुरेंद्र सिंह ही कप्तान हो गए यू मुंबा के Pro Kabaddi Season 10 में। Pro Kabaddi Season 9 में सुरेंद्र सिंह को कप्तान अपॉइंट किया गया था एंड मुझे लगता है कि इस सीजन भी ये रहेगा बिकॉज इनके स्क्वाड में और कोई एक्सपीरियंस प्लेयर मुझे देखने को नहीं मिल रहा है। एक है यहाँ पे महेंद्र सिंह है, लेकिन सुरेंद्र सिंह कप्तान हो ही चुके हैं तो इनको दोबारा कप्तानी का जो जिम्मेदारी है वो यहाँ पे दिया जाएगा। तो ये है सभी टीमों के प्रोबेबल कैप्टन्स मेरे अकॉर्डिंग। आपको क्या लगता है इसमें कोई चेंजेस हमें किसी टीम में देखने को मिल सकता है कि नहीं? आप अपना ओपिनियन कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। एंड और भी टॉपिक के ऊपर वीडियो आ चुका है, आपने नहीं देखा है तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियोस के लिंक मिल जाएगा, नहीं तो आप चैनल पे भी जाके चेकआउट कर सकते हो। Pro Kabaddi Season 10 में सभी टीम्स के क्या स्क्वाड रहने वाली है वो अगर आपको जानना है तो लेफ्ट साइड पे आप उसको क्लिक करके देख सकते हो। एंड चैनल की रिसेंट वीडियो आपके राइट साइड पे शो हो रहा होगा, वो भी आप चेकआउट कर सकते हो। तब तक मैं मिलता हूं ऐसे और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.